अस्सलाम फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Kashmiri chicken masala की ऐसी रेसिपी जिसे आप एक बार बनाएंगे तो बस उंगलियां चाटते रह जाएंगे। आप जिसे भी खिलाएंगे बस आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेगा। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस ये बन के तैयार होती है और इसे बनाना इतना आसान है कि मैं क्या ही बताऊँ। जब कभी आप इसे ट्राई करेंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा। तो चलिए फटाफट से इसे हम बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर एक कढ़ाई में मैंने आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा तेल लिया है मैंने। जब तेल गर्म हो जाएगा तो हम कुछ खड़े गरम मसाले ऐड करेंगे। एक चक्री का फूल है, थोड़े से दालचीनी के टुकड़े हैं, छः से सात मैंने लौंग लिया, छः से सात कबाब चीनी है, तीन से चार यहाँ पे छोटी इलायची है, दो तेज़पत्ता और दो बड़ी इलायची और थोड़े से यहाँ पे जावित्री के फूल हैं। इन सब मसालों को हम इसमें तेल, गरम तेल में ऐड कर देंगे। थोड़ा सा इसे क्रैकल कर लेंगे और जब ये क्रैकल हो जाएगा तो यहाँ पाँच मैंने मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, जिसे मैंने बहुत ही बारीक चॉप किया है। अब इस तेल में हम इसे ऐड कर देंगे और प्याज को हमें इतना पकाना है, ये बहुत थोड़ा सा ये गोल्डन फ्राई होना चाहिए, बहुत ज़्यादा डार्क गोल्डन फ्राई नहीं करेंगे, मगर ये गोल्डन फ्राई होना चाहिए। तो देखिए थोड़ा सा यहाँ हमारा जो प्याज है वो कलर चेंज हो गया है, तो थोड़ा सा और फ्राई कर लेंगे। इस हद तक इसे हमें फ्राई कर लेना, बहुत ज़्यादा डार्क हमें नहीं करना है। तो यहाँ पर एक अब इसमें हम एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और इसे तब तक पकाएंगे जब तक इसका कच्चापन ना निकल जाए। तो हम अपने फ्राई किए हुए प्याज में इसे अच्छे से पकाएंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। तो एक आध मिनट के करीब इसे हमें पकाना है। तो देखिए बहुत अच्छा सा हमारा ये हो गया है। इस टाइम पे हम इसमें दो मीडियम साइज़ का टमाटर लिए हैं, आप बड़े साइज़ का भी यूज़ कर सकते हैं। टमाटरों को भी हमें तब तक पकाना है जब तक हमारे टमाटर जो है सॉफ्ट ना हो जाए। तो टमाटर को पकाने के लिए इसमें एक छोटा चम्मच नमक ऐड कर देंगे। इसकी वजह से टमाटर जो है हमारे जल्दी गल जाएंगे। तो टमाटर को भी हमें अच्छे से गला लेना है, एकदम मिक्स हो जाए इसमें। तो टमाटर जो है कुछ हद तक इस तरह से गल चुके हैं। तो एक स्पैचुला से हम इस तरह से इसमें मैश करते जाएंगे, टमाटर को मिक्स करते जाएंगे और अच्छे से मैश करते जाएंगे। तो बहुत अच्छा सा ये हमारा मिक्स हो गया है, मैश हो गया है। तो इस टाइम पे हम क्या करेंगे, इसमें कुछ पाउडर मसाले ऐड करेंगे। दो बड़ा चम्मच धनिया का पाउडर, एक छोटा चम्मच ज़ीरा गोल की पाउडर, एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा छोटा चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल इसमें हम ऐड कर देंगे। और इन सब मसालों को हमें थोड़ा सा भून लेना है पहले। अभी इसमें हम पानी ऐड नहीं करेंगे, थोड़ा सा इस मसालों को ऐसे ही भूनेंगे और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे ताकि जो हमारे मसाले हैं वो बिल्कुल जले नहीं, अच्छे से भून जाए। तो मसालों को हमें यहाँ पे बहुत अच्छे से भूनना है। तो देखिए बहुत अच्छा सा हमारा मसाला जो भूनते जा रहा है, इस करते जाएंगे। यहाँ पे एक बड़ा चम्मच मैंने बिरयानी का मसाला ऐड किया है। इस कश्मीरी चिकन में हम बिरयानी का मसाला भी ऐड करेंगे और मसाला भूनते जाएंगे, बीच बीच में इसमें सारी चीज़ें ऐड करते जाएंगे। यहाँ पे चार से पाँच मैंने हरी मिर्च ली है, इसे भी ऐड कर दिया। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है हमारे Kashmiri chicken में।
तो यहाँ पे मसाला जो है बहुत अच्छा सा भुन चुका है, तेल सेपरेट हो गया है। तो इस पॉइंट पे एक केजी के करीब मैंने चिकन लिया है, उसे ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से वॉश करके छन्नी में रख दिया था ताकि पानी वगैरह इसमें बिल्कुल भी ना हो। तो इन चिकन को और मसाले को हमें मीडियम फ्लेम करके कम से कम चार से पाँच मिनट इसे अच्छे से भूनना है ताकि हमारा जो चिकन एकदम बहुत अच्छे से भून जाए यहाँ पे। तो चार पाँच मिनट मैंने इसे अच्छे से भून लिया है। तो देख सकते हैं हमारा चिकन में मसाला जो है बहुत अच्छा सा लग गया है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, ये आधा कप के करीब इसमें हम दही ऐड कर देंगे।
और जब दही को ऐड करेंगे तो दही को अच्छे से हम पहले फेंट लेंगे, तभी इसमें हम दही ऐड करेंगे।
और दही के साथ भी हमें तीन से चार मिनट इसे अच्छे से भूनना है। चिकन को हम अच्छे से भूनेंगे यहाँ पे तीन से चार मिनट। तो देखिए अब हमारा जो चिकन है बहुत अच्छा सा भून चुका है। अब इस पॉइंट पे हम इसमें क्या करेंगे कि ग्रेवी के हिसाब से पानी ऐड कर देंगे जितना हमें ग्रेवी रखना है। तो मैंने हाफ कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी इसमें ऐड कर दिया है और इसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब पानी ऐड कीजिएगा तो आप नमक चख के देख लीजिएगा, नमक जैसा कम या ज़्यादा जैसा आप यूज़ करते हो उसी हिसाब से यहाँ पे हम नमक ऐड कर देंगे। तो एक छोटा चम्मच मैंने पहले नमक ऐड किया था और एक छोटा चम्मच अब नमक इसमें ऐड कर रही हूँ ग्रेवी के हिसाब से। तो इसे एक मिक्स दे देंगे और कवर करके हम इसे 10 से 12 मिनट के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि हमने इतना भुना है तो चिकन हमारा थोड़ा सा तो गल गया होगा। तो 10-12 मिनट के बाद इसे हम खोल के चेक कर लेंगे। एकदम परफेक्ट हमारा चिकन जो है कुक हो चुका है, गल चुका है। अगर आपके चिकन में थोड़ी सी कसर हो तो कुछ देर के लिए और ढक के छोड़ दीजिएगा। ये हमारा बहुत अच्छा सा चिकन जो है गल चुका है। तो इस टाइम पर हम इसमें बारीक कटा हुआ धनिया ऐड कर देंगे और इसे एक मिक्स दे देंगे। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई होगी तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा, वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कीजिएगा। तो बहुत ही टेस्टी, बहुत ही झटपट हमारा चिकन Kashmiri chicken masala बन के तैयार है। और आपने देखा इसे बनाना कितना आसान है, कोई भी ज़्यादा झंझट नहीं है इसे बनाने में, बहुत ईजीली आप इसे बना के तैयार कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कीजिएगा। मेरी मेहनत के लिए एक लाइक एक सब्सक्राइब तो बनता है। चलती हूँ इंशाअल्लाह, फिर लौट के आऊँगी एक ज़बरदस्त रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।